सम्मोहन और वशीकरन एक ऐसी विद्या है जिससे किसी भी व्यक्ति को अपने वश में किया जा सकता है अपने सम्मोहन पाश में बांदा जा सकता है और इसका इस्तेमाल काफी लंबे समय से होता आ रहा है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे प्रयोग एक चीज हो सकती है क्योंकि बहुत सारे लोगों की समस्याएं रहती है कि जैसे उनकी शादी हो जाती है तो शादी के बाद उनका जो पार्टनर है उनकी तरफ ध्यान ही नहीं देता है उनकी बात ही नहीं सुनता है तो ऐसे में बिलकुल जीवन नर्क सा ही महसूस होता है जिस व् बिल्कुल नर्क जैसा प्रतीत होने लग जाता है तो दोस्तों आपको भदा दें कि बड़ी आसान सी क्रिया को करके आप किसी भी व्यक्ति को अपने वश में अपने समोहन में बान सकते हैं अब यह चीज कोई भी हो सकती है अगर आप पैसा चाहते हैं या फिर कोई ऐसी वस् ध्यान से समझें क्योंकि हमारे चैनल में हमेशा ही खास चीज़े आपको बताई जाती हैं तो इसलिए सभी बातों को ध्यान से सुना करें समझा करें जिससे प्रयोक को सही से किया जा सके और आप इसका अधिक से अधिक लाप भी उठा सकें तो ध्यान से इस वीडियो को प जो शाश्त्रों से, वेदों से, उपनिशदों से जुड़ा हुआ है वे सबी संपून केवल भगवान शिव कही है भगवान शिव नहीं संपून ग्यान इस प्रित्वी को प्रतान किया है और बिना उनकी किरपा के कोई भी चीज सफल और संभव हो ही नहीं पाती है तो दोस् इस प्रयोग को इस क्रिया को सुनते जाएं काला धागा अपनी लंबाई की अनुसार जितने आपके कद है उतना ही लंबा काला धागा आपको लेना है और यह प्रयोग केवल उसी व्यक्ति को करना है जो अपने लिए सामने वाले को अपने वश में करना चाहता है समोहन में ब आपको बता दें कि भगवान हनुमान का जो सिन्दूर होता है उसमें वश्यकरन की सम्मोहन की अदबुद शक्तियां विराजमान होती हैं। भुद्भगवान हनुमान ने राम भगवान को अपने सम्मोहन में बांधने के लिए यह सिंदूर का प्रयोक किया था जिससे वे हमेशा भगवान राम से ही जुड़े रहते हैं। लंबाई के अनुसार लंबा धागा है तो इसमें कोई भी डिजाइन बना कर आप इसे डिजाइन दे सकते हैं बनावट कर सकते हैं अगर आप इसे गले में पहनना चाहते हैं तो गले के लिए बना सकते हैं हाथ में पहनना चाहते हैं तो हाथ के लिए बना सकते हैं लेकिन इस इसके बाद आप इस काले धागे को हाथ में पकड़ते हुए इसमें नो गांठ आपको लगानी है उपर से इस पर नो गांठ लगानी है पहले कोई भी डिजाइन दे देना है और उसके बाद ही केवल नो गांठ लगानी है यानि कि जो नो गांठ आप इस पर लगाएंगे या उपर की और आनी चाहिए ऐसा बिलकुल भी नहीं करना है कि पहले ही इस धागे में नौगाट लगा दिये और उसके बाद डिजाइन बनाया तो पहले आप डिजाइन को बना लें इसलिए लंबा धागा आप छोड़ दें जिससे नौगाट लगाने के बाद धागा छोटा हो यह प्रयोग को भी आप सुन लें कि नौगाट आपको इस प्रकार लगानी है कि जैसे कि आप एक गाट जब उस धागे पर लगाएंगे तो हर एक गाट पर पाँच माला आपको इस मंतर का उचारन करना है यह जाप करना है यह मंतर इस प्रकार है ओम फ्रोम हन हनुमते फ् इस्तेमाल किया जाता है अगर आपके जीवन में कोई शत्रू है शत्रू आपकी बात नहीं मान रहा है तो शत्रू को भी अपने वश में समोहन में बांधने के लिए क्योंकि जब तक शत्रू आपके वश में नहीं होगा तब तक भे आपके कोई भी बात नहीं मानेगा और हम चौनिशा केवल आपको कष्थ ही देता रहेगा तो इसी प्रकार इस मंतर का उच्चारन आपको करना है एक बार फिर से सुन ले ओम फ्रोम हन हनुमते फ्रोम रामधूताय नमा बस इस मंत्र को हर एक गांठ पर पांच मला जाब करना है रुदराक्ष की मला इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आप काउंट कर सकते हैं तो मला की भी कोई आवशकता फिर आपको नहीं है तो इस प्रकार नौ गांठ आपको इस आप प्रकार आपको लगातिय। अधागा आठ दिन तख उसी चमिली के टेल में उसी सिंधूर में पढ़े रहने देना है और इस दिय में यानि कि आप कोई ऐसे पातर का इस्तिमाल कर लें जो मिट्टी का हो जैसे दिया होता है दिये में चमेली का तेल डाल कर उसमें धागा डाल दें और उपर से सिंदूर में इसे घोल दें और बस इस दिये को फिर कवर करके किसी भी पनी से किसी भी ऐलमूनियम फॉयल से भी कव किया जासकता है इसको cover करके किसी भी people विरिक्ष के पास जाकर जाकर मिट्टी में इस दीय को गाड कर आजाना है और ऐसी जगाण कर आना है जिसे बाद में आप बड़ी आसानी से निकाल सकें अब आपको ये भी बता दें कि जब आप गाड देंगे और दुबारा निकाल जा जिससे आपको ध्यान रहे कि आपने ये गाड़ा कहां पर है बिल्कुल एक्जेक्ट पॉइंट और वहीं पर हाथ डाल कर आप दुबारा इसे निकाल सकें इस प्रकार इस दिये को लगातार आपको आठ दिन तक उसी मिट्टी में दबे रहने देना है और आठ दिन बाद या या जिस व्यक्ति को आप चाहते हैं अगर उस व्यक्ति को यही धागा अपने हाथ से पहना दिया जाए अगर वह नहीं पहनता है तो आप केवल इसे पहन ले क्योंकि आप उस व्यक्ति को चाहते हैं उसके बारे में सोचते हैं तो वही व्यक्ति आपके समोहन पाश में इत इतनी आसानी से इस प्रयोक को करके लाब उठाया जा सकता है लेकिन आपको इस बात के बारे में बता दें कि जैसे ही इस धागे को आप बांदेंगे तो जो भी चीज आपके दिमाग में चलती है जिस चीज को आप चाहते हैं कि आपके जीवन में आ जाए जिस चीज को अब चाहे कोई व्यक्ति हो सकता है, कोई चीज हो सकती है, यानि कि जो भी चीज 24 गंटे आपके दिमाग में चलेगी, वही चीज आपके जीवन में इतनी अच्छी तरह से आकरशित होगी कि आप बिल्कुल हैरान ही रह जाएंगे. यह धागा बनाने की ऐसी कुप्त विध्या के बारे में हमने आपको बताया जो तंत्र से जोड़ी हुई है, पीपल विख्ष के पास पीपल विख्ष की मिट्टी में इसे काड़ देने से यह धागा अधभुद चमतकारी हो जाता है, बलकि जो लोग टोने टोटके आदी, त संत्र क्रिया अधी से परेशान रहते हैं या जिन लोगों को यह परेशानी होती है कि उनके घर पर कोई कुछ करा देता है, तो इस प्रकार धागा बना कर हाथ में पहन लेने मातर से फिर आप पर कोई भी कुछ भी नहीं करा पाएगा, यह काला धागा बनाने की ऐसी विद सकें, काले जादू से बच सकें और अपने जीवन में आगे बढ़ते ही चले जाएं क्योंकि हमारे चैनल में हमेशा खास चीज़े आपको बताई जाती हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य बेल बटन दबा कर रखें क्योंकि यह जानकारी आपको बाकी किस और चैनल में नहीं मिलेगी, बेल बटन दबाने से वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहेंगे, तो आज के लिए केवल इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में, ओम नमस्षिवाय हरहर महादेव